आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे टाकोई बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा बूतेंगे मैदा लेंगे एक कप बेकिंग पाउडर लेंगे एक चम्मच हाफ टेबिल स्पून नमक लिया है मैंने आप अपने टेस्ट के साब से लेचे दो बड़े चम्मच ओयल लिया है आपको मिक्स करेंगे देखिए हमारे सारी चीजे मिक्स होच चुकी है अब हम दीरे दीरे वाटर एड़ करके आटा गूत लेंगे कि पांच मिनिट तक के लिए आप ऐसी गूतते रहे है इसको कि देखिए आटा बहुत सौफ्ट गूत लिया है मैंने अब इस पर ओइल की कोटिंग करके इसको 15 मिनिट के लिए रैस्ट पर रख दूँगे देखिए वाइल की कोटिंग कर दिया हम मैं ऐसे 15 मिनिट के लिए रैस्ट पर रख दूँगे यहां पर मैंने गैस ओन कर लिए कड़ाई चड़ा दिये इसमें मैं सर्चे का तेल यूज कर रही हूं क्यूंकि टाको से बहुत शार्प सा टेस्ट आता है आप कोई साभी तेल यूज कर सकते हैं यहां पर मैंने एक प्याज स्लाइस में कटी हुई लिए इसको डाल दूग इसको निकाल लेंगे प्लेट में अब हम इसमें मिर्ची डाल देंगे इनको भी फ्राय करेंगे यहां पर हमने मिर्ची लिए इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे आप अपने टेस्ट के साब से डालें और इसको ऐसे मिक्स करेंगे आप मिक्सी में भी पीश सकते हैं लेकिन यह ट्रडीशनल मेतड है इसको ऐसे ऐसे धीरे-धीरे आप मैश कर लिए देखिए हमारी मिर्ची रैडी है अब मैं इसमें प्याज मिक्स कर दूंगी देखिए इसमें मिक्स कर लिया है मैंने अब इसमें मैं एक कप मैस्ट की हुए बॉयल्ड आलू मिक्स करूंगी इसमें नीबू एक चौताई चम्मच हरी धनिया चॉप्ड गुई नमक एक चौताय चम्मच मिक्स्ट हर्प्स मिक्स करें इसमें एक बड़ी चम्मच यह ओप्शनल है आपके पास होटो आप डालें इन शबको मिक्स कर देंगे रोप्ड इन शबको ताको मेक्सिकन पूर इसमें शपाइस और टैंगी नाइस बहुत अच्छा रखता है चट पटा बन पीका ड़ा किस देखें किया है मैं आधे साहितते हैं हमारे मेशिण पुड़ ड़ा है अब में इसको रॉल करूँगी इसको रॉल कर लिया है मैंने अब इसको छोटे चोटे पीसिस में डिवाइट कर लेंगे देखें मैं डिवाइट कर लिया है ऐसे ही रॉल कर लिए अब हम इसको बे लेंगे इसको थोड़ा सा मैदा डेस्ट करेंगे इसके उपर लए रखेंगे इसको पर भी मैदा डेस्ट करेंगे और इसको रॉल करेंगे देखें इसको मैंने बेल लिया है ना ज्यादा हमें मोटा बिलना है ना ज्यादा हमें पतला बिलना है रोटी जैसा बिलना है ऐसे ही हम सारी और बेल लेगे देखें इतना ही पतला रखेंगे ना ज्यादा पतला ना ज्यादा मोटा रबा चड़ा लिया है और गैस की क्लेम को मीडियम रखा है हमें एक एक करके सारी सीट्स को सेखूंगी ऐसे हमें ज्यादा नहीं सेखना है बस इसका कच्चापन हमें दूर करना है इसको पलट देंगे सैमी कुप करेंगे स्कूम परस थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक उद्सक्रा सेघ्म का मैं है यके करेमारी सते है आप देख सकते है बडिकाında सब्सक्राइब देमात। सब्सक्राइब लिए दूमःटो कैचप लिया है आलो जो हमने स्टफिंग वराइथी वो लिया है और चीज लिया है आई एसेम्बल करते हैं सबसे पहले हम इस पर तोमाइटो कैचप लगा लिया है अब हम इस पर चीज प्रेट करेंगे आधी सीट पर आधी सीट पर हम चीज रखेंगे अगर आपके पास चीज क्यूप्स नहीं है या मॉज्रिला चीज नहीं है तो आप चीज स्लाइस भी रख सकते हैं अब इसमें जो आमने स्टफिंग बनाईती उसको सेंबल करतेंगे अब हम इसके उपर भी चीज की एक और लेयर लगा देंगे आप अपने टेस्ट के इसाब से चीज डालें आपको चीज ज्यादा पसंदे तो ज्यादा डालिए कम पसंदे तो कम डालिए अब हम इसको फोल्ड कर देंगे और इसको थोड़ा सा दवा देंगे देखिए हमारा इक टाको बनके रेडी है ऐसी हम सारी फिल कर लेंगे अब भी से ही कितना टेस्टी दिख रहा है अब मैंने इस आरी टाको असेंबल कर लिये अब हम चलते हैं सेखने की प्रोसेस में गातिया यहां पर मैंने इस पर मैं बट्र डाल दूंगी आप यहां पर वैल भी यूज कर सकते हैं अब हम इस पर टाको रख देंगे दो टाको रखेंगे हम गोल्डन होने पर हम तक तक सेखेंगे इसको अब देख सकते हैं गोल्डन हो चुका है थोड़ा थोड़ा इसको हम दूसरी साइट चे पकाएंगे अब हम इसको कलर देंगे देखिए अब देख सकते हैं इतना प्यारा कलर आ रहा है गोल्डन है इसकी हम साइट भी सेखेंगे देखिए यह हो चुका है सारी साइट से अब इसको निकाल दूंगे आप देख सकते हैं चीज कितमा अच्छे से मेर्ट हो गया है अब देखिए हमारे टाकोस से केक गम रैडी है आए हम सर्व करते हैं देखिए हमारे टाकोस बनके रैडी है देखिए आपको दिखाती हो एक देखिए कितनी अच्छी से चीज मेल्ट हुआ है प्लीज आप घर पर बनाकर ट्राइब कीजिए और मुझे फीडबेक कितना यम्मी और टेस्टी दिख रहा है आप खुद देख सकते हैं प्लीज आप घर पर बनाकर ट्राइब करें